बच्चों, हम कक्षा सात की NCERT पाठ्य पुस्तक गणित का अध्ययन कर रहे थे, जिसका हम पढ़ रहे थे चैप्टर नंबर आठ, राशियों की तुलना। बच्चों, हमने इसका पहला पार्ट पूरा कर लिया था, जिसमें हमने समझा था कि दो राशियों की तुलना कैसे करते हैं, उनका अनुपात कैसे निकालते हैं और तुल्य अनुपात कैसे ज्ञात करते हैं। बच्चों, आज हम इसका भाग दो पढ़ाएंगे, प्रश्नावली 8.1 के उदाहरण। प्रश्नावली से पहले प्रश्नावली के सारे उदाहरण करने बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक उदाहरण समझ में नहीं आएंगे तब तक प्रश्नावली के क्वेश्चन भी समझ में नहीं आएंगे। तो उदाहरण देखो, किताब के अंदर जो उदाहरण नंबर तीन है वह देखो, एक क्रिकेट टीम द्वारा खेले गए कुल मैचों का प्रदर्शन निम्न प्रकार है। एक क्रिकेट टीम है जिसने कुछ मैच खेले और उन मैचों का प्रदर्शन एक सारणी में दिया हुआ है कि पिछले वर्ष आठ तो मैच जीते थे और दो मैच हारे थे। कितने? आठ मैचों में जीत दर्ज की और दो में हार गए, और इस वर्ष चार में जीते और दो में हार गए। ये हमें आंकड़े दिए हुए हैं। अब बच्चों क्या पूछा है कि किस वर्ष में प्रदर्शन बेहतर था, यानी किस वर्ष में दोनों टीमों का प्रदर्शन ज़्यादा अच्छा रहा है, ऐसा आप किस आधार पर कह सकते हैं, हम ऐसा किस लिए कह सकते हैं ये भी बताना है। तो बच्चों देखो, पहले इनका अनुपात निकालेंगे। तो पिछले वर्ष का पहले निकालेंगे, पिछले वर्ष का जीत का और हार का अनुपात, जीत अनुपात हार। तो बच्चों जीत का अनुपात कितना था? जीत आठ थी और हार दो थी। आठ मैचों में जीत दर्ज थी और दो मैचों में हार थी, तो हम लिखेंगे आठ अनुपात दो। अब अनुपातों में है तो इसको भिन्नों में भी लिख सकते हैं, तो आठ अनुपात दो को क्या लिख सकते हैं, आठ बटा दो, और इसको सरल करेंगे तो दोनों में किसका भाग जाता है, आठ और दो में दो का भाग दोनों में जाता है, तो इसको लिख सकते हैं चार बटा एक। आठ में दो का भाग चार बार और दो में एक बार, तो चार बटा एक। ये आ गया पिछले वर्ष की भिन्न का अनुपात, या पिछले वर्ष का जो प्रदर्शन था ना उसकी भिन्न आ गई और अनुपात आ गया चार अनुपात एक। ठीक है बच्चों, अब इस वर्ष इस वर्ष क्या किया इन्होंने, चार मैचों में तो जीत दर्ज की और दो मैचों में हार गए, तो जीत अनुपात हार अब कितना हो जाएगा, चार अनुपात दो। इसको भिन्न में लिखेंगे तो चार बटा दो और सरल करेंगे तो चार और दो में किसका भाग जाता है, दो का, तो चार में दो बार और दो में एक बार, तो दो बटा एक। तो इस वर्ष का अनुपात कितना आ गया, दो अनुपात एक, या भिन्न के रूप में कहें तो दो बटा एक। अब इनकी तुलना करेंगे, तो इसके आगे इधर लिख देता हूं मैं तुलना, दोनों वर्षों की तुलना करो किसमें ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन रहा। तो पिछले वर्ष का प्रदर्शन था चार बटा एक और इस वर्ष का है दो बटा एक। तो बच्चों बताओ चार बटा एक बड़ा है या दो बटा एक? तो चार, अगर हर समान है तो ऊपर वाली संख्या देखते हैं, तो चार और दो में से बड़ा क्या है, चार, तो इसका मतलब है ये वाली संख्या बड़ी है और पिछले वर्ष का प्रदर्शन इस वर्ष की तुलना में अच्छा था। तो हम क्या लिखेंगे, उसके आगे लिखना है कि पिछले वर्ष का प्रदर्शन, पिछले वर्ष का प्रदर्शन इस वर्ष की तुलना में बेहतर है था। ठीक है बच्चों, पिछले साल चार बटा एक अनुपात से जीत दर्ज की थी और इस बार दो बटा एक से, तो पिछली बार का प्रदर्शन इस बार के प्रदर्शन से ज़्यादा अच्छा था। ऐसा हम किस आधार पर कह सकते हैं? तो बच्चों हम कह सकते हैं क्योंकि हमने दोनों के भिन्नों की तुलना करी है और तुलना करने पर हमें यह पता चला कि पिछले वर्ष की भिन्न का अनुपात इस वर्ष की भिन्न के अनुपात से ज़्यादा अच्छा है, तो हम कह सकते हैं कि पिछले वर्ष का प्रदर्शन इस वर्ष से बेहतर था या अच्छा था। ठीक है बच्चों, सबके समझ में आया ये वाला उदाहरण। अब अगला उदाहरण देखो बच्चों, देखिए उदाहरण नंबर चार। एक मानचित्र हजार किमी को एक मानचित्र हजार किमी को दो सेमी से दर्शाए हुए बनाया गया है। एक मानचित्र है, उसमें दो किलोमीटर दो सेंटीमीटर में हजार किलोमीटर को बना के दर्शाया हुआ है। यदि दो स्थानों के बीच की दूरी मानचित्र में 2.5 सेंटीमीटर है, अगर दो स्थानों के बीच की दूरी मानचित्र में 2.5 सेंटीमीटर दर्शाते हैं तो वह वास्तव में कितनी किलोमीटर है? अगर 2 सेंटीमीटर है तो वास्तव में 1000 किलोमीटर होती है, अगर 2.5 है तो वास्तव में कितनी होगी ये बतानी है। तो बच्चों देखो, इसको दो तरीके से हल कर सकते हैं, एक तो एक विधि से और एक अनुपात वाली विधि से। अनुपात वाली विधि और एक विधि, तो दोनों हम हल करके देखेंगे। तो सबसे पहले एक विधि। बच्चों एक विधि हमने कक्षा छह में पढ़ी हुई है कि पहले जो एक वस्तु के लिए जो दिया हुआ है उसको लिखते हैं, फिर एक वस्तु का निकालते हैं। तो यहाँ देखो दो सेंटीमीटर क्या दिया हुआ है, दो सेंटीमीटर में दर्शाई दूरी, दो सेंटीमीटर में कितनी दूरी दर्शाई गई है, हजार किलोमीटर। तो हम लिखेंगे हजार किलोमीटर। अब दो के लिए थी, अब हम निकालेंगे एक सेंटीमीटर के लिए। तो एक सेंटीमीटर के लिए, तो एक सेंटीमीटर में दर्शाई दूरी कितनी हो जाएगी, एक सेंटीमीटर में दर्शाई दूरी हो जाएगी हजार बटा दो किलोमीटर। अब पूछा कितना है, 2.5 सेंटीमीटर के लिए, तो 2.5 सेंटीमीटर के लिए 2.5 सेंटीमीटर में दर्शाई दूरी कितनी हो जाएगी बच्चों, हजार बटा दो गुणा दो पॉइंट पाँच। कितना आएगा बच्चों, इसको सॉल्व करो। देखो दो का भाग हजार में दिया तो 500 बार, 500 को 2.5 से गुणा करना है तो 500 गुणा 2.5 यानी 1250 किलोमीटर।
ठीक है बच्चों, 1250 किलोमीटर आ गया यहाँ। आंसर कितना आया? 1250 किलोमीटर। तो हम बताएंगे कि 2.5 सेंटीमीटर में 1250 किलोमीटर को दर्शाया गया है। अब अनुपात वाली विधि देखो, अनुपात कैसे निकालेंगे? अब 1000 किलोमीटर और वास्तविक दूरी एक तो दे रखी है 1000 और एक पूछी है, और मानचित्र वाली दूरी देखो एक 2 सेंटीमीटर है और एक 2.5 सेंटीमीटर है। तो हम लिखेंगे कि 1000, एक वास्तविक दूरी पता है, दूसरी वास्तविक दूरी को हम x मान लेंगे। क्या मानेंगे? x। तो एक तो 1000 हो गई, एक x हो गई। ये दोनों अनुपात समान अनुपात में होंगे, दो अनुपात दो पॉइंट पाँच के। देखो बच्चों इस चीज को समझो, दोनों वास्तविक दूरियों का अनुपात और दोनों मानचित्र वाली दूरियों का अनुपात। तो ये है 1000 अनुपात x और ये है दो अनुपात दो पॉइंट पाँच। ये दोनों समान अनुपात में है तभी हमें वैल्यू मिलेगी। अब देखो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो अनुपातों को पहले भिन्नों में लिखेंगे। तो 1000 बटा एक्स बराबर दो बटा दो पॉइंट पाँच। जब बटे वाली संख्या बराबर में आती है तो वज्र गुणा करते हैं, यानी ये वाली संख्या इससे गुणा और ये वाली संख्या इससे गुणा। तो इधर तो आ जाएगा दो गुणा एक्स बराबर हजार गुणा दो पॉइंट पाँच। तो x बराबर क्या आ जाएगा, दो इधर गुणा हो रहा है उधर जाएगा तो भाग लग जाएगा, तो हजार गुणा दो पॉइंट पाँच बटा दो, x बराबर क्या आ जाएगा, दो का भाग हजार में दिया तो पाँच सौ बार, पाँच सौ गुणा दो पॉइंट पाँच, तो पाँच सौ को दो पॉइंट पाँच से गुणा किया तो बारह सौ पचास, बारह सौ पचास किलोमीटर। ठीक है बच्चों, समझ में आया? दोनों विधियां देखिए हमने, एक एकिक विधि और एक है अनुपात, अनुपात विधि। दोनों विधियों से हमने निकाला तो 1250 किलोमीटर आंसर आ गया। ये वाले क्वेश्चन बच्चों समझ में करने हैं, एक एक विधि आसान लगे तो एक एक विधि से करना है और अनुपात विधि लगे तो अनुपात विधि से करना है। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन देखो, अगला उदाहरण है, यदि छह कटोरियों का मूल्य नब्बे रुपए है, क्या दिया हुआ है कि छह कटोरियों का मूल्य नब्बे रुपए है, तब ऐसी ही दस कटोरियों का मूल्य कितना होगा। तो दस कटोरियों का मूल्य पूछा है तो हम एक एक विधि अपनाएंगे, एक एक विधि ज्यादा आसान रहती है। तो एक एक विधि से देखो कितनी कटोरियों का दिया हुआ है, छह कटोरियों का, तो हम लिखेंगे छह कटोरियों का मूल्य, छह कटोरियों का मूल्य कितना है, नब्बे रुपए। ठीक है बच्चों, यहां तक समझ में आया। अब एक एक विधि में क्या निकालते हैं, एक का, तो यहां छह कटोरियों का था तो अब निकालेंगे एक कटोरी का। तो एक कटोरी का मूल्य, एक कटोरी का मूल्य कितना हो जाएगा, नब्बे बटा छह। और पूछा कितना है, दस कटोरियों का, तो अब लिखेंगे दस कटोरियों का मूल्य, तो दस कटोरे का मूल्य हो जाएगा नब्बे बटा छः गुणा दस रुपये। तो नब्बे को दस से गुणा किया तो कितना आ गया? नौ सौ बटा छः। नौ सौ में छः का भाग दिया कितना आएगा? एक सौ पचास रुपये। तो बच्चों छह कटोरियों का मूल्य हमें नब्बे रुपये दिया हुआ था और हमें दस कटोरियों का मूल्य पूछा था, जो हमने एक ही विधि से निकाला तो एक सौ पचास रुपये उत्तर आ गए। समझ में आया कि नहीं बच्चों? ऐसे क्वेश्चन आपको अपने मन से भी करने हैं, जैसे पांच पेन का मूल्य पच्चीस रुपये है तो तीन पेन का मूल्य कितना होगा। ऐसे मन से क्वेश्चन बनाइए और उनको एक एक विधि से हल करने की कोशिश कीजिए। अगला उदाहरण देखो, मेरी कार 25 लीटर पेट्रोल में डेढ़ सौ यानी 150 किलोमीटर की दूरी तय कर लेती है। 25 लीटर पेट्रोल में 150 किलोमीटर, तो बताओ 30 लीटर पेट्रोल में कितनी दूर जाएगी? तो बच्चों वही एक ही विधि अपनाएंगे। एक ही विधि से बताओ, 25 लीटर पेट्रोल में तय दूरी, 25 लीटर में कितनी दूरी तय करती है? 150 किलोमीटर। ठीक है, यहां तक समझ में आया। अब पूछा है 30 लीटर में, तो एक एक विधि से सबसे पहले क्या निकालेंगे? एक का, यानी एक लीटर पेट्रोल में, तो एक लीटर पेट्रोल में तय दूरी, तो एक लीटर में कितना जाएगा? 150 बटा 25, ठीक है, किलोमीटर। अब पूछा है 30 लीटर में, तो 30 लीटर पेट्रोल का निकालेंगे, तो 30 लीटर पेट्रोल में तय दूरी कितनी हो जाएगी? 150 बटा 25 गुणा 30। अब देखो बच्चों, 25 और 150 दोनों 25 से कट रहे हैं। 25 का भाग देखो, देखो 25 का भाग एक बार या 25 का भाग 6 बार। अब 6 गुणा 30, 6 को गुणा किया 30 से, कितना है? 180 किलोमीटर। ठीक है बच्चों, तो 25 लीटर में 150 किलोमीटर जाती थी, तो 30 लीटर में जाएगी 180 किलोमीटर। सबके समझ में आई ये विधि? और ऐसे क्वेश्चन अपने मन से भी हल कीजिए। तो बच्चों आज हमने प्रश्नावली 8.1 के उदाहरण पूरे समझ लिए हैं और आशा करता हूं आपके सबके समझ में भी आए होंगे। अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप वीडियो को शुरू से दोबारा देख सकते हैं। अब अगले पार्ट में हम शुरू शुरू करेंगे प्रश्नावली 8.1 के प्रश्न। Thank you.